यह जो प्रेम की गजब कहानी है, इसे सुनेंगे तो आप भी एक बार भरोसा नहीं करेंगे। कहानी मडौरा के एक निजी नर्सिंग होम की संचालिका कथित महिला चिकित्सक की है। प्रेमी युवक के बार बार धोखा देने और शादी का वादा करके मुकर जाने पे विचलित होकर युवती पहले तो आवेग में आकर अपने प्रेमी का प्राइवेट पार्ट काट देती है। बाद में यह भी कहती है, अगर उसका प्रेमी आता है तो वह शादी के लिए तैयार है। प्रेमी युवक नगर पंचायत मडोरा का निर्वाचित वार्ड पार्षद है। यह घटना पाँच दिन पुरानी है, लेकिन इससे छन जो कहानी सामने आ रही है वह आनस अजीब दिखती है। यह सब कुछ न सिर्फ फिल्म जैसी बल्कि एक वेब सीरीज की कहानी जैसी दिख रही है। घटना के बाद जो कुछ महिला डॉक्टर ने कहा है वह सिर्फ अप्रत्याशित है, बल्कि यह अजब प्रेम की गजब कहानी जैसा लगता है। घटना को अंजाम देने के बाद महिला डॉक्टर ने कहा कि वह अपने प्रेमी से प्रताड़ित थी। पिछली फरवरी मार्च महीने के लिए शादी के लिए रजिस्ट्रार के यहाँ कागजात जमा कर दिए गए थे। एक महीना तक उन लोगों का नोटिस भी चस्पा किया गया था। मार्च में शादी की डेट भी निकली, लेकिन युवक भाग गया। वापस आया तो फिर शादी का वादा करके चला गया, लेकिन अगली डेट पर फिर गायब हो गया। इस तरह से वह सात बार शादी की डेट पर गायब होता रहा और हर बार वापस आकर कोई ना कोई बहाना करता रहा। घटना के दिन भी शादी के निबंधन के लिए रजिस्ट्रार के पास जाना था तो वह सुबह से ही गायब हो गया, लेकिन इस बार उसने आकर कहा कि वह शादी नहीं करेगा। कथित महिला डॉक्टर अभिलाषा ने यह बताया कि फरवरी मार्च महीने में यह मामला स्थानीय थाने में पहुंचा था। तब भी युवक ने पुलिस के सामने शादी करने की बात करके समझौता कर लिया था। पुलिस ने आपसी सहमति हो जाने के कारण आगे की कार्रवाई नहीं की थी। युवती ने आरोप लगाया है कि पिछले पाँच महीने से युवक ने उसे जिंदा लाश बनाकर रखा हुआ है। इस कहानी का एक बड़ा ट्विस्ट यह है कि आरोपी महिला डॉक्टर इतने बड़े घटना को अंजाम देने के बाद भी युवक से शादी के लिए तैयार है। साफ तौर पर कहती है कि युवक अभी भी उसके पास अगर आता है तो वह शादी के लिए तैयार है। कथित महिला डॉक्टर ने यह भी स्वीकारा है कि वह युवक को रुपए की भी मदद करती थी। इससे युवक को कई बार पैसे भी दिए हैं, लेकिन वह उसे धोखा देता रहा। बहरहाल आपकी इस खबर पर क्या राय है, प्रतिक्रिया कमेंट कर जरूर दें। अगर आप इस वीडियो को News4Bihar के फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करें और अगर यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।